नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल gk Exam में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान हाईकोर्ट 2019 के बारे में और आज का हमारा टॉपिक रहेगा हिंदी का। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें और जितने भी क्वेश्चन आपको आ रहे हैं आप साथ साथ में कमेंट करते आप जरूर चलें। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का हमारा एक नंबर क्वेश्चन है, विशेषण की दृष्टि से कौन सा वाक्य अशुद्ध है। फ्रेंड्स, हमने विशेषण, सर्वनाम, संज्ञा ये आपको करवा दिए हैं, तो अब आपको ही देखना है ये कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। मेरे पूजनीय पिताजी आ रहे हैं, यहाँ ताज़ी सब्जियाँ मिलती है, ख्यात आतंकवादी पकड़ा गया, मंदिर में श्रद्धालु भक्तों की भीड़ थी। तो कौन सा वाक्य अशुद्ध है वो आपको बताना। चार ऑप्शन आपके सामने है friends, very important, very important friends, जल्दी से कमेंट करिए आप इसका सही आंसर क्या रहेगा। बिल्कुल सही दोस्तों, बिल्कुल सही है आपका फ्रेंड्स, सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन राइट है। विशेषण प्रयोग की दृष्टि से ख्यात आतंकवादी पकड़ा गया, ये वाक्य अशुद्ध है। ठीक है, आपको दिख रहा है ख्यात नहीं होता फ्रेंड्स, ये क्या होता है, कुख्यात होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, ये कुख्यात आतंकवादी पकड़ा गया। अगर ये होता तो ये सही होता, लेकिन ये अशुद्ध वाक्य है तो ख्यात नहीं होता, तो अपना सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। किस क्रमांक का शब्द शुद्ध है, विनिर्दिष्ट, विनिर्दिष्ट, विनिर्दिष्ट या फिर विनिर्दिष्ट, कौन सा है। चार ऑप्शन आपके सामने है, आप कमेंट करके बता सकते हैं जल्दी इसका सही आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या रहेगा, सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा, विनिर्दिष्ट। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं विनिर्दिष्ट शब्द की वर्तनी एवं मात्रा की दृष्टि से शुद्ध है, क्योंकि इसमें वी प्लस निर, वी प्लस निर प्लस दिष्ट, वी प्लस निर प्लस दिष्ट व्युत्पत्ति निकलती है। तीनों जिसमें निकलती है तीनों की ऐसी उत्पत्ति न होने के कारण ये तीनों अशुद्ध है, लेकिन इसमें ये तीनों व्युत्पत्ति निकलती है, इसके कारण ये शुद्ध है। ठीक है, तो ये आपको बताना चाहिए वी प्लस निर प्लस दिष्ट, विनिर्दिष्ट। ठीक है, तो सी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सामने जो बड़ा महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है, इसमें कौन सा सर्वनाम है। फ्रेंड्स आपको सर ने अच्छी तरह बताया था, उत्तम मध्यम तीनों पुरुष बताए थे ये। ठीक है, और सर्वनाम सभी के सभी आपको सामने बताए थे, तो आप कमेंट करके जल्दी से बता सकते हैं फ्रेंड्स। बिल्कुल सही दोस्तों, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आपका, बिल्कुल सही बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही है, निश्चयवाचक। सामने जो बड़ा महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है, इस वाक्य में निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ। ठीक है, क्योंकि यहाँ वह पद, वह पद किसके लिए हुआ फ्रेंड्स, ये निश्चयात्मक अर्थ है, ये निश्चय है, मतलब क्या वह सामने जो महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है, मतलब ये निश्चय है, न कि पुरुष निश्चय है, निज, ये निश्चय है। तो सर ने अच्छी तरह आपको बोर्ड पे समझाया था, अगर आपने वो सर्वनाम नहीं देखे तो आप पीछे के वीडियो में आप जाकर आप देख सकते हैं। तो इसमें कौन सा रहेगा, बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, इनमें रेफ की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है। जल्दी से बताएं फ्रेंड्स, इनमें रेप की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, मतलब ये फ्रेंड्स आधा रह है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो रह की दृष्टि से अशुद्ध शब्द कौन सा है वो पूछा आपको, तो कमेंट करके बताना, जल्दी से आप बता सकते हैं। तो कौन सा है फ्रेंड्स अशुद्ध? ये पुनर्नवा, ये गलत है फ्रेंड्स। और ये दुर्व्यसन, उत्तीर्ण और आशीर्वाद है, ये तीनों शब्द है, ये तीनों शब्द रेप की दृष्टि से शुद्ध है, लेकिन पुनर्नवा अशुद्ध शब्द है। ये सही कैसे होता फ्रेंड्स? अगर ये, ये ऐसे होता ना, ये होता तो बिल्कुल सही होता, पुनर्नवा ये बिल्कुल सही होता, लेकिन ये पुनर्नवा नहीं होता, ये पुनर्नवा होता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा। दुर्व्यसन, उत्तीर्ण और आशीर्वाद ये रेप की दृष्टि से, मतलब आधे राय की दृष्टि से बिल्कुल सही है, तो इसमें बी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। किस शब्द में अव्ययीभाव समास है? किस शब्द में अव्ययीभाव समास है? आप जल्दी से कमेंट करके बता सकते हैं फ्रेंड्स। चार ऑप्शन आपके सामने, वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है आपका, बिल्कुल सही। ए ऑप्शन यावजीवन, ए ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही है। यावजीवन मतलब जब तक जीवन है, जब तक जीवन है फ्रेंड्स, इसका सही अर्थ क्या रहेगा? जब तक जीवन है, यह अव्ययीभाव समास है। तीनों कौन से पद है फ्रेंड्स? ये ईश्वरदत्त, मुंह मांगा या हथकड़ी, ये कौन से सामासिक पद है? तत्पुरुष समास के फ्रेंड्स। ये ईश्वरदत्त, मुंह मांगा या हथकड़ी, ये तीनों तत्पुरुष समास के हैं, लेकिन यावजीवन ये अव्ययीभाव समास है, ठीक है। तो ए ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित लोकोक्ति में इस लोकोक्ति में दूर के ढोल सुहाने का आशय है। दूर के ढोल सुहावने का आशय है आदमी जानिए बस सोना चाहिए। कैसे? तीन में न तेरह में, मर्दंग बजावे डेरे में, हंसा थे सो उड़ी गए, कागा भरे दीवान या मलयालम की बिलनी, चंदन देते जराए। चार ऑप्शन आपके सामने, इसमें से सही कौन सा है वो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने, वेरी इंपॉर्टेंट। निम्नलिखित लोगों में दूर के ढोल सुहावने का आशय है, इसका क्या आशय है फ्रेंड्स वो आपको बताना है। जल्दी से आप बता सकते हैं कमेंट करके। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या रहेगा? ए आदमी जानिए बसे, सोना जानिए कसे। ए ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। अब अगर आपको इस क्वेश्चन में डाउट लग रहा है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके आप जरूर बताना फ्रेंड्स। अब ये क्वेश्चन नहीं फ्रेंड्स, आपको कोई भी क्वेश्चन हो, किसी भी क्वेश्चन में आपको किसी प्रकार का डाउट होता है आप तुरंत कमेंट करके आप बता देना फ्रेंड्स मुझे, मैं आपको तुरंत उसका आंसर दूंगा। लेकिन दोस्तों हमने इसका भी पढ़ा है कि दूर के ढोल सुहावने, इसका क्या आशय है, तो हमने भी पढ़ा है फ्रेंड्स कि दूर की वस्तु अच्छी लगती है, ये भी होता है, ठीक है। लेकिन इसके अंदर ये अर्ध आदमी जानिए बसे, सोना जानिए कसे, ठीक है। तो दूर के ढोल सुहावने मतलब दूर की वस्तु अच्छी लगती है, तो इसमें अपना ए ऑप्शन अपना राइट रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अर्थ की दृष्टि से काल शब्द से संबंधित नहीं है? समय, दशा, मृत्यु, दुर्भिक्ष। चार ऑप्शन आपके सामने है, आप जल्दी से कमेंट करके बता सकते हैं कौन सा है काल से संबंध नहीं है फ्रेंड्स, जल्दी से आप बता सकते हैं। बहुत बढ़िया दोस्तों, बिल्कुल सही आपका कौन सा नहीं है फ्रेंड्स, बी दशा, ठीक है फ्रेंड्स। समय, मृत्यु और दुर्भिक्ष ये तीनों शब्द काल शब्द से संबंधित है, लेकिन दशा किसी भी स्थिति में विशेष की ओर संकेत नहीं करता, मतलब किसी और संकेत नहीं करता, काल की दृष्टि से ये संबंध नहीं है। तो इसमें बी ऑप्शन अपना इसमें राइट रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है।
चार ऑप्शन आपके सामने, आप भी जल्दी से कमेंट करके बता सकते हैं इसका सही आंसर क्या रहेगा। और फ्रेंड्स इसमें दुर्भिक्ष, अगर आप सोच रहे हो कि दुर्भिक्ष इसमें हो सकता है, तो फ्रेंड्स दुर्भिक्ष का मतलब अकाल होता है। ये भी आपको मतलब है किसी मृत्यु होती है अकाल की वजह से होती है, तो ये काल शब्द में आता है, तो दुर्भिक्ष का मतलब अकाल होता है। तो एक इसमें अपना बी ऑप्शन इसमें सही है। तो बहुत सारे दोस्तों ने बिल्कुल सही आंसर दिया इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस क्रमांक में शुद्ध वाक्य है? किस क्रमांक में शुद्ध वाक्य है? बेटी किसी दिन पराये घर का धन होगा, तुम्हें राजकुमार का एकांकी कैसा लगा, वे लड़कियां और उनकी माँ आ गई, मोहन या सोन या वल्लभ कल आएंगे। शुद्ध वाक्य है, इस क्रमांक में शुद्ध वाक्य कौन सा वो आपको बताना है, जल्दी से आप कमेंट करके बता सकते हैं फ्रेंड्स। वेरी गुड, बहुत बढ़िया दोस्तों, इसमें बिल्कुल सही, तुम्हें राजकुमार का एकांकी कैसा लगा, बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स, ये वाक्य बिल्कुल सही है, तो बी ऑप्शन इसमें राइट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया प्रयुक्त हुई है? किस वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया प्रयुक्त हुई है, जल्दी से आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। मोहन नहाकर पूजा करने लगा, उसने पुस्तक पढ़ी, बालक ने पढ़ाई की, या छात्र ने गुरुजी के चरण छुए। तो कौन सी है फ्रेंड्स इसमें? मोहन नहाकर पूजा करने लगा, मोहन नहाकर पूजा करने लगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें ये सही रहेगा, ये वाक्य नहाकर इस पूर्वकालिक क्रिया से युक्त है। कौन सा? नहाकर। ठीक है, नहाकर यह पूर्वकालिक क्रिया है, तो इसमें ए ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। वह जो शीघ्र उत्तर देने की बुद्धि रखता है वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है। वह जो शीघ्र उत्तर देने की बुद्धि रखता है वाक्य से तो कौन सा उपयुक्त है फ्रेंड्स, जल्दी से आप बता सकते हैं। चार ऑप्शन आपके सामने फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया। इसमें विशेषज्ञ, बुद्धिमान, वाक्पटु या प्रत्युपनमति कौन सा रहेगा फ्रेंड्स? चार ऑप्शन है, जल्दी से आप बता सकते हैं। वह जो शीघ्र उत्तर देने की बुद्धि रखता है फ्रेंड्स उसे क्या कहते हैं? प्रत्युपनमति कहते हैं। डी ऑप्शन इसमें अपना बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स, दस में डी ऑप्शन इसमें राइट है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस विकल्प में वाक्यांश के लिए सही शब्द नहीं है? वह जो किए का उपकार माने कृतज्ञ, वह जो कभी ना बूढ़ा ना हो अजर, सूर्य के अस्त होने का समय प्रदोष से बिना पलक झपकाए निमिलित। जल्दी से बता सकते हैं फ्रेंड, वेरी इंपॉर्टेंट, कौन सा सही रहेगा? बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका सही आंसर क्या रहेगा? जल्दी से आप कमेंट करके बताएं। चार ऑप्शन आपके सामने है। बहुत बढ़िया दोस्तों, बिल्कुल सही आप लोगों को बिल्कुल सही है। सूर्य के अस्त होने का समय प्रदोष नहीं होता फ्रेंड्स, जो किए उपकार को मानते कर्तव्य, जो कभी बूढ़ा ना हो अजर, बिना पलक झपकाए निमिलित। ठीक है, लेकिन सूर्य के अस्त होने का समय प्रदोष नहीं होता। तो फ्रेंड्स ये आपको बताना है कमेंट करके, जिससे पता चल सके आपकी भी तैयारी कितनी है। तो आपके लिए आज का क्वेश्चन समझ लीजिए, सूर्य के अस्त होने का समय क्या कहलाता है, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हुआ, वो आप तुरंत अभी कमेंट करके बताएं फ्रेंड्स, इसका सही आंसर क्या रहेगा, जल्दी से आप कमेंट करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्न में से किस विकल्प में एक वाक्यांश के लिए दिया गया एक शब्द सुमेलित नहीं है? इसमें भी आपको बताना है, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, जल्दी से आप कमेंट करके बता सकते हैं फ्रेंड्स। ए में दिया दूसरों में केवल दोषों को खोजने वाला छिद्रान्वेषी, कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की चाह जिजीविषा, आगे की बात को भी जो सोच लेने वाला व्यक्ति दूरदर्शी या ध्यान न करने योग्य अथवा लक्ष्य करने वाला ध्येय। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप बताएं। बहुत बढ़िया दोस्तों, बिल्कुल सही आपका, बिल्कुल सही। इसमें सही क्या रहेगा? कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की चाह जिजीविषा, ये जिजीविषा नहीं कहलाता फ्रेंड्स। कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की चाह क्या कहलाती है फ्रेंड्स? ये जिज्ञासा कहलाती है। क्या कहलाती है? जिज्ञासा। और इसमें जिजीविषा दिया है तो जिजीविषा किसे कहते हैं? जिंदा रहने की चाह जिजीविषा कहलाती है। ये जिजीविषा किसे के लिए है? जिंदा रहने की चाह क्या कहलाती है? जिजीविषा कहलाती है। तो कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की चाह जिज्ञासा कहलाती है और ये जिजीविषा, ठीक है, मतलब जिंदा रहने की चाह जिजीविषा। तो इसमें बी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गोविंद ने राम को जगाया में कौन सी क्रिया है? गोविंद ने राम को जगाया, प्रेरणार्थक क्रिया, रूढ़ क्रिया, अनेकार्थक क्रिया या सहायक क्रिया कौन सी है? जल्दी से आप कमेंट करिए इसका सही आंसर क्या रहेगा फ्रेंड। तो कौन सी क्रिया रहेगी? गोविंद ने राम को जगाया, इसमें प्रेरणार्थक क्रिया है फ्रेंड्स, इसमें ए ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिया क्रमांक में अशुद्ध वाक्य है। किस किस क्रिया क्रमांक में अशुद्ध वाक्य? आपका भवदीय, राष्ट्रपति नेहरू का आभारी, आप आइए ना, आप बहुत सुंदर है। जल्दी से आप बताएं इसका सही आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स। वेरी important question है फ्रेंड्स, जल्दी से बताएं। बिल्कुल सही दोस्तों, आपका बिल्कुल सही है, आपका भवदीय, इसमें अशुद्ध वाक्य है। इसमें फ्रेंड्स एक ही होगा, या तो आपका यूज कर लो आप इसमें या फिर भवदीय कर लो। इसमें एक वाक्य, इसमें इनमें से किसी एक पद का ही प्रयोग किया जा सकता है तभी ये सही होगा, लेकिन दोनों साथ में नहीं हो सकता। आपका भवदीय ये गलत है, आपका या फिर भवदीय एक यूज कर सकते हैं हम, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो अगर आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे आप लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें फ्रेंड्स, और हमारी वीडियो के लिए एक अच्छा सा कमेंट आप जरूर करना। जो स्टूडेंट पहली बार इस चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलें, सामने के बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, जिससे आगे जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो है सबसे पहले फ्रेंड्स आपको प्राप्त हो सके। और फ्रेंड्स आप हमारी वीडियो के लिए ज़्यादा नहीं तो दस से पंद्रह मिनट का समय आप जरूर लगा निकाले, जिससे जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो है सबसे पहले फ्रेंड्स आपको प्राप्त हो सके। और फ्रेंड्स मैं आप चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीडियो बनाकर दो, दिन में भी आपको दो वीडियो और एक्स्ट्रा मिले। सुबह तो हमारी साढ़े आठ बजे क्लास रहती है और शाम को आपकी आठ बजे क्लास रहती है, तो दिन में भी आपको एक या दो वीडियो और एक्स्ट्रा मिलते रहे, जिससे आपका सिलेबस जल्द से जल्द आपका कवर हो जाए, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो के लिए आप लाइक शेयर जरूर करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पूर्वकालिक क्रिया के लिए सही क्रमांक बताइए। पूर्वकालिक क्रिया के लिए सही क्रमांक बताइए। वह पुस्तक पढ़ने के बाद सो गया, वह पुस्तक पढ़, पढ़ता रहा, वह पुस्तक पढ़कर सो गया, उसने पुस्तक पढ़ी और सो गया। इसमें सही कौन सा रहेगा वो आपको बताना है। पूर्वकालिक क्रिया के लिए सही क्रमांक बताना है आपको। बिल्कुल सही दोस्तों, बिल्कुल सही, वह पुस्तक पढ़कर सो गया, सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही है। पूर्वकालिक क्रिया का उपयुक्त प्रयोग है फ्रेंड्स के अंदर। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, कार्य के संकेत करने वाली प्रथम क्रिया में कर, कर या कर के प्रत्यय लगा रहता है, ठीक है। इसमें कर या कर के प्रत्यय जब लग जाता है तो वह पूर्वकालिक क्रिया हो जाती है। जिसमें पढ़ कर या पढ़ के सो गया, तो वह पढ़ कर सो गया, तो इसमें कर का कर प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो इसमें सही आंसर क्या रहेगा? सी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सकर्मक क्रिया के लिए सही क्रमांक बताइए। फ्रेंड्स आपको क्रिया और समास भी जल्दी बोर्ड के ऊपर मिलने वाले हैं, तो आप प्लीज़ वेट कीजिए, आपको जल्दी मिलेंगे, वीडियो तैयार हो रहे हैं आपके लिए। अब इसका आंसर होता है सकर्मक क्रिया के लिए सही क्रमांक बताइए। पानी में रस्सी ऐंठती है, बालक शाम को खेलते हैं, नौकर रस्सी ऐंठ रहे हैं या बच्चा पार्क में दौड़ रहा है। कौन सा सकर्मक क्रिया दृष्टि से सही है फ्रेंड्स, ये आपको बताना है। तो कौन सा फ्रेंड्स, नौकर रस्सी ऐंठ रहा है, नौकर रस्सी ऐंठ रही है, प्रयोग सकर्मक क्रिया की दृष्टि से बिल्कुल सही है, तो सी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्कर आकर का क्रमक सही अर्थ है। अकर आकर, ये आपको बताना, अकर आकर शब्द के लिए सही प्रयोग कौन सा होगा वो आप बताएं जल्दी से। इसका सही आंसर क्या रहेगा, अकर न करने योग्य या आकर खजाना, न करने योग्य खजाना यह अर्थ बिल्कुल उपयुक्त है, तो ए ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। ठीक है, अकर का मतलब न करने योग्य, आकर मतलब खजाना, ए ऑप्शन इसमें राइट है। नेक्स्ट है, मैं अपना काम स्वयं करता हूँ, रेखांकित पद में कौन सा सर्वनाम है। वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ये भी आपको ध्यान होना चाहिए, सर ने बिल्कुल अच्छी तरह से बताया था ये। तो कौन सा है फ्रेंड, मैं अपना काम स्वयं करता हूँ, रेखांकित पद में कौन सा सर्वनाम है ये आपको बताना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये रेखांकित थोड़ा मिस हो गया था इसमें, मतलब स्वयं के नीचे रेखांकित है ये, मैं अपना काम है स्वयं करता हूँ, तो रेखांकित पद में कौन सा सर्वनाम है, तो स्वयं रेखांकित पद में कौन सा सर्वनाम है ये आपको बताना है। संबंधवाचक, पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक। तो फ्रेंड्स इसमें कौन सा रहेगा ये आप जल्दी से कमेंट करके बताएं फ्रेंड्स आप। बिल्कुल सही दोस्तों, बिल्कुल सही आप लोगों का निजवाचक 18 में सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। किसी निज, ये आपको बता दी मैं अपना काम स्वयं करता हूँ, यहाँ रखेंगे में कौन सा सर्वनाम है फ्रेंड्स, कौन सा सर्वनाम प्रयुक्त हुआ है, निजवाचक है सर्वनाम इसमें प्रयुक्त हुआ है स्वयं वाक्य में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु, घटना या क्रम के लिए प्रयुक्त होने वाला सर्वनाम क्या कहलाता है? किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु, घटना या क्रम के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम क्या कहलाते हैं फ्रेंड्स, ये आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, सर ने बिल्कुल अच्छी तरह बताया है। किसी निश्चित व्यक्ति है तो फ्रेंड्स कौन सा रहेगा, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, निश्चयवाचक सर्वनाम रहेगा। किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु, घटना या क्रम के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम क्या कहलाते हैं, निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। बी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, माँ बच्चे को दूध पिला रही है में कौन सा कारक है? माँ बच्चे को दूध पिला रही है, कौन सा कारक है? करण, संप्रदान, अपादान, कर्म कारक है। बच्चे को दूध पिला रही है, बिल्कुल सही दोस्तों, बिल्कुल सही है, कर्म कारक है इसके अंदर। डी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है। माँ बच्चे को दूध पिला रही है, कर्म कारक का प्रयोग हुआ इसके अंदर, तो डी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। तो दोस्तों यह थे हमारे आज के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। इसमें से आपने कितने क्वेश्चन कवर किए और कितने क्वेश्चन आपके सही हुए वो आप हमें कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आपने कितने आपने कितने के एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपने इसमें तैयार किए वो भी आप आप ज़रूर बताएं। और वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो इसे आप लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और फ्रेंड्स मेरे लिए बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगा, आपके व्हाट्सअप ग्रुप में जितने भी स्टडी ग्रुप है उसमें से केवल एक ग्रुप में इसे आप शेयर जरूर कर देना फ्रेंड्स, ठीक है। और हमारी वीडियो के लिए ज़्यादा नहीं तो दस से पंद्रह मिनट का समय आप जरूर निकालना, जिससे आगे जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो आए सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स हमारी लाइव क्लास रोज़ाना सुबह साढ़े आठ बजे रहती है और शाम को आठ बजे रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, और अब, अब से मैं कोशिश करूँगा कि आपको दिन में दो क्लास और एक्स्ट्रा मिलती रहे, जिससे आपका सिलेबस जल्द से जल्द कवर हो फ्रेंड्स। और आपकी हिंदी की और इंग्लिश की क्लास भी जल्दी स्टार्ट कर देंगे। इंग्लिश के सर थोड़ा बीमार हो चुके हैं, एक बार सर्दी ज़्यादा होने की वजह से बारिश हो गई थी। ठीक है सर, तो वो भी जल्दी ही स्टार्ट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो में किसी प्रकार की हमारी वीडियो में दिक्कत लगती है, कोई कमी दिखती हो, तो आप हमें कमेंट करके हमें ज़रूर सुझाव दें, जिससे हम वो कमी दूर कर सकें और आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा बढ़िया से बढ़िया क्वेश्चन प्रोवाइड करवा सकें। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।